Hello student, welcome to our YouTube channel. तो जैसा कि हमने अभी ह्यूमन बींग्स के Respiration के बारे में पढ़ा नेक्स्ट वीडियो में, तो आज हम लोग जानेंगे कि what is aerobic respiration, कोशिकीय श्वसन क्या होता है और अकोशिकीय श्वसन क्या होता है, यानी एरोबिक Respiration और एनारोबिक Respiration किसको कहा जाता है। ठीक है, तो सजीव कोशिका के अंदर जितने भी सजीव कोशिका के अंदर ग्लूकोज के जो अणु होते हैं, जैसे C six H twelve O six के अणुओं के ऑक्सीकरण से सी ओ टू और एच टू ओ और अधिक मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न होती है। ऊर्जा उत्पन्न करने की इस जैव रासायनिक क्रिया को ही कोशिकीय श्वसन कहा जाता है। ठीक है, सजीव कोशिका के अंदर ग्लूकोज के अणुओं के ऑक्सीकरण से सी ओ टू, एच टू ओ और ऊर्जा उत्पन्न करने की जैव रासायनिक क्रिया को कोशिकीय श्वसन कहा जाता है। ये कोशिकीय श्वसन कहाँ होता है? ये कोशिकीय श्वसन होता है हमारे सेल के माइटोकॉन्ड्रिया में। माइटोकॉन्ड्रिया में अधिक मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न होती है, लेकिन एरोबिक Respiration, एरोबिक Respiration के फलस्वरूप एटीपी अणु का निर्माण होता है और जैव रासायनिक और शारीरिक क्रियाओं के लिए जितने भी हमारे शारीरिक क्रियाएं हैं और जितनी भी जैविक क्रियाएं हैं उन सब के लिए जो ऊर्जा उत्पन्न होती है वो कोशिकीय श्वसन के फलस्वरूप ही होती है। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग इंग्लिश में इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि the respiration which takes place which needs oxygen और occurs in the presence of oxygen. The respiration यानी वह श्वसन जिसमें ऑक्सीजन की जरूरत होती है और ऑक्सीजन प्रेजेंस, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में ही, ऑक्सीजन की उपस्थिति में ही जो Respiration होता है, जो श्वसन होता है, उसको हम लोग एरोबिक Respiration कहा जाता है। यानी कि कोशिकीय श्वसन जिस तरह के दो प्रकार के होते हैं तो इसको हम लोग ऑक्सी श्वसन के नाम से जाना जाता है। Aerobic respiration, the respiration which needs oxygen और occurs in the presence of, कहाँ? प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में जो श्वसन होता है उसको हम लोग एरोबिक Respiration या फिर ऑक्सी श्वसन के नाम से जाना जाता है। During this type of respiration glucose is broken down into carbon dioxide. इस तरह के Respiration में ग्लूकोज के अणुओं का कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर में, पानी में, जल में, with the release of considerable amount of energy, जो अधिक प्रचुर मात्रा में जो एनर्जी उत्पन्न होती है इस Respiration के दौरान ऐसा होता है। The energy is store in the form of ATP. ये जो एनर्जी कहाँ किस तरह से स्टोर होता है, किसके फॉर्म में स्टोर होता है? एटीपी के फॉर्म में स्टोर होता है। It consist of two steps. इसमें दो तरह के स्टेप्स होते हैं, दो प्रकार, दो टाइप से इसको हम लोग, मतलब इसके जो स्टेप्स बाय स्टेप जो होते हैं वो ग्लाइकोलाइसिस और क्रेब्स साइकिल्स के जरिए इसको हम लोग समझेंगे। तो ग्लाइकोलाइसिस की प्रतिक्रिया क्या होती है? The conversion of glucose into pyruvic acid, ठीक है, पायरुवेट जिसको कहा जाता है, इट्स कॉल्ड ग्लाइकोलाइसिस। ग्लाइकोलाइसिस प्रतिक्रिया क्या होती है? यह ऑक्सी श्वसन की प्रथम अवस्था है जो कोशिका के कोशिका द्रव में होती है। ठीक है, और इसके यह कोशिका क्या होती है कि ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में भी हो सकती है। ठीक है, ग्लाइकोलाइसिस की प्रतिक्रिया ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में भी हो सकती है और उपस्थिति में भी हो सकती है, ठीक है। तो ये कहाँ होती है? ये साइटोप्लाज्म में होती है, कोशिका के साइटोप्लाज्म में होती है। क्रेब्स साइकिल से हमें क्या मिलता है कि it is, it is the process converting pyruvate into C O two और H two O. C O two और एच टू ओ को पायरुवेट जो हमें पायरुविक एसिड जो मिला उसके सी ओ टू और एच टू ओ में आ, बढ़ जाता है और with the release of considerable amount of energy, जो कि अमाउंट एक प्रचुर मात्रा में जो एनर्जी हमें मिलती है, it occurs in the mitochondria. और ये जो होता है क्रेब्स साइकिल वो माइटोकॉन्ड्रिया के भीतर होता है। तो one molecules of glucose liberated thirty eight A T P of energy during the aerobic respiration के फलस्वरूप हमें मिलता है। जैसे कि आपके स्क्रीन पे दिख रहा है कि पायरुविक एसिड के दो मॉलिक्यूल्स हुए और ये ऑक्सीजन के प्रेजेंस में हो रहे हैं। तो और ये क्रेब्स साइकिल्स कहाँ होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में हो रहा है। तो यहाँ पर ये मिला हमें six C O two plus six H two plus thirty eight A T P energy मिला। यदि ग्लूकोज, ये पायरुविक एसिड का टूटना हुआ, ठीक है, और ग्लूकोज के अणु फिर ग्लाइकोलाइसिस की प्रतिक्रिया जो कि साइटोप्लाज्म में हो रहा है, तो पायरुविक एसिड से फिर ये पहले ग्लूकोज का एक अणु गया, ठीक है, एक मॉलिक्यूल ग्लाइकोलाइसिस के फलस्वरूप पायरुविक एसिड मिला, पायरुविक एसिड के इसके फलस्वरूप हमें सिक्स सी ओ टू मिला, सिक्स एच टू ओ मिला और thirty eight A T P energy हमें मिला, ठीक है। अभी हम लोग इसको हिंदी में भी अच्छे से समझेंगे। पहले मैं यहाँ पर आप लोग को स्क्रीन पे इंग्लिश में भी दिखा दे दिखा दे रही हूँ और हिंदी में भी समझेंगे, ठीक है। अब हम लोग जानेंगे कि एनारोबिक Respiration का किसको कहा जाता है। The respiration which takes place in the absence of oxygen, absence of oxygen, oxygen के एब्सेंस में, अनुपस्थिति में जो Respiration, जो श्वसन होता है उसको हम लोग एनारोबिक Respiration कहा जाता है। During this respiration glucose is broken down into ethyl alcohol में ये बढ़ जाता है। ग्लूकोज किसमें बढ़ता है, टूटता है इथाइल अल्कोहल में, और C O two with the release of very small amount of energy, इसमें बहुत ही कम मात्रा में एनर्जी मिलती है, हमें उत्पन्न होता है। In aerobic respiration one molecule of oxygen, जैसे स्क्रीन पे दिख रहा है, producer only two ATP of energy. This type of respiration occurs in microscopic, sorry, microscopic, microscopic organisms like yeast वगैरह में भी इस तरह का होता है, ठीक है। ह्यूमन बींग्स में भी हो सकता है इस तरह का एनारोबिक Respiration, कभी कभार ही होता है, क्योंकि जब हम लोग वेगरस एक्सरसाइज वगैरह करते हैं और oxygen gets consumed faster than it its supply by the blood. तो हमें क्या मिला एनारोबिक Respiration से, जैसे कि हमें स्क्रीन पे दिख रहा है pyruvic acid in the absence of oxygen, यहाँ पर हमें इथाइल अल्कोहल मिल रहा है two C two H two, sorry two C two H five O H ethyl alcohol plus two C O two और टू ए टी पी एनर्जी मिला, ठीक है।
और फिर ग्लूकोज का एक मॉलिक्यूल ग्लाइकोलाइसिस के प्रतिक्रिया जो साइटोप्लाज्म में मिला, पायरुविक एसिड फिर टूट रहा है in the absence of oxygen lactic acid में, और प्लस टू एटीपी का एनर्जी हमें मिल रहा है। ठीक है, हम लोग इसको हिंदी में भी समझ लेते हैं। तो ऑक्सी श्वसन किसको कहा जाता है? या श्वसन की वह विधि है जिसमें स्वतंत्र ऑक्सीजन, जो फ्री ऑक्सीजन होता है, उसकी उपस्थिति में ग्लूकोज का पूर्ण ऑक्सीकरण होता है और जिसके फलस्वरूप हमें सी ओ टू और जल बनता है और अधिक मात्रा में ऊर्जा मिलती है। ठीक है, इस श्वसन के फलस्वरूप हमें 686 किलो कैलोरी ऊर्जा मुक्त होती है और जिन जीवधारियों में इस तरह के श्वसन होता है उनको एरोबिक्स कहा जाता है। इस तरह के जो श्वसन होता है वो मुख्यतः उच्च वर्ग के प्राणियों में होता है, जैसे मनुष्य, बंदर, गाय, मछली, कबूतर वगैरह में हो सकते हैं। कुछ उस श्रेणी के पौधे जैसे मटर, सरसों, कटहल, पीपल में भी ऑक्सी श्वसन की क्रियाएं हो सकती है। इनमें क्या होता है कि इसमें ग्लूकोज का पूर्ण ऑक्सीकरण होता है, ठीक है, जैसे कि स्क्रीन पे आपके दिख रहा है। और एनारोबिक Respiration यानी अनाक्षी श्वसन में क्या होता है, श्वसन की वह विधि जिसमें श्वसन पदार्थ ग्लूकोज वायुमंडलीय ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है और आंशिक रूप से होता है, आंशिक रूप से ऑक्सीकृत होकर पौधों में इथाइल अल्कोहल और जंतुओं में लैक्टिक एसिड का निर्माण करता है, जैसा कि मैं पहले आपके स्क्रीन पर दिखा चुकी हूँ, उसको हम लोग अनाक्सी श्वसन कहा जाता है। ठीक है, इस प्रकार का जो श्वसन होता है वो निम्न श्रेणी के पौधों और जंतुओं में भी हो सकता है, जैसे कि फीताकृमि, एस्केरिस, मोनोसिस्टिस इस वगैरह में भी ये इस तरह का Respiration होता है। कुछ ऐसी परिस्थितियों में भी ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में उस श्रेणी के पौधों में भी हो सकता है और कुछ मनुष्य में भी हो सकता है जब बहुत अधिक जब हम लोग एक्सरसाइज वगैरह करते हैं तब। ठीक है, इसमें होता क्या है कि जो यह क्रिया कोशिका के साइटोप्लाज्म में होती है और बहुत कम मात्रा में एनर्जी उत्पन्न होती है। प्राय पायरुविक अम्ल जो बनने के बाद जो श्वसन क्रिया कुछ एंजाइम्स और ऑक्सीजन की क्रिया कुछ समय तक चलाई जाती है, जिससे कि पायरुविक अम्ल का अपूर्ण ऑक्सीकरण होता है और इथाइल अल्कोहल बनता है। ग्लाइकोलाइसिस की क्रिया द्वारा बना पायरुविक एसिड और कार्बोलेज एंजाइम के उपस्थिति में एसिटल्डिहाइड और सी ओ टू में बदल जाता है और इसके बाद एसिटल्डिहाइड और डिहाइड्रोजनेज एंजाइम की उपस्थिति में एन ए डी एच टू को अवकृत होकर फिर ये किसमें बदल जाता है, एन ए डी में बदल जाता है। जैसे कि सेम ईयर जैसे फोटोसिंथेसिस की क्रिया में वैसे हो रहा था, सेम वैसे ही प्रतिक्रिया हमारे इसमें भी होता है, यानी इसको अनाक्षी श्वसन में भी होता है। और लास्ट में क्या बदल जाता है, इथाइल अल्कोहल में ये कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, तो इस तरह के अनाक्षी और ऑक्सी श्वसन आई होप सो कि आप लोग अच्छे समझ में आ गया होगा। यदि ना समझ में आया तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ओके, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं हम लोग फर्मेंटेशन में। फर्मेंटेशन के जरिए हम बहुत कुछ जानेंगे और भी बहुत कुछ जैसे क्रेब्स साइकिल्स वगैरह हैं जो इसमें और भी और डिटेल्स में जानेंगे। ठीक है, तब तक आप इस चैनल को देखते रहिए, लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए ताकि और भी बच्चों को लाभ मिल सके। Okay, keep watching, thank you, bye bye.